भारत के महत्वाकांक्षी मिशन Chandrayaan-2 की कुछ घंटों में लॉन्चिंग होनी है। इस बेहद कठिन मिशन को लक्ष्य तक पहुंचाना किसी करिश्मे से कम नहीं है। श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्चिंग के बाद मिशन को चांद तक पहुंचने में करीब 52 दिन का समय लगने वाला है। इस मिशन के सबसे तनावपूर्ण क्षण चांद पर लैंडिंग से पहले के 15 मिनट होंगे। खुद भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी ISRO के चीफ के सिवन ने कहा है कि लैंडिंग के अंतिम 15 मिनट बेहद चुनौतीपूर्ण रहेंगे, क्योंकि उस दौरान हम ऐसा कुछ करेंगे जिसे हमने अभी तक कभी नहीं किया है। बता दें कि 15 जुलाई को क्रायोजेनिक इंजन में लीकेज के कारण Chandrayaan-2 की लॉन्चिंग टाल दी गई थी। इसके बाद ISRO ने लॉन्चिंग की नई तारीख 22 जुलाई दोपहर 2:43 तय किया है। सिवन ने कहा, चंद्रमा की सतह से 30 किलोमीटर दूर Chandrayaan-2 की लैंडिंग के लिए इसकी स्पीड कम की जाएगी। विक्रम को चांद की सतह पर उतारने का काम काफी मुश्किल होगा। इस दौरान 15 मिनट काफी चुनौतीपूर्ण रहने वाले होंगे। हम पहली बार सॉफ्ट लैंडिंग करेंगे। ये तनाव का क्षण केवल ISRO ही नहीं बल्कि सभी भारतीयों के लिए होगा। भारत जैसे ही चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग करेगा, वो ऐसा करने वाला दुनिया का चौथा देश बन जाएगा। अभी तक अमेरिका, रूस और चीन के पास ही ये विशेषज्ञता है। स्वदेशी तकनीक से निर्मित Chandrayaan-2 में कुल 13 पेलोड हैं। 8 ऑर्बिटर में 3 पेलोड लैंडर विक्रम और 2 पेलोड रोवर प्रज्ञान में हैं। 5 पेलोड भारत के, 3 यूरोप, 2 अमेरिका और 1 बुल्गारिया के हैं। लॉन्चिंग के करीब 16 मिनट बाद GSLV MK3 तृतीय Chandrayaan-2 को पृथ्वी की कक्षा में स्थापित करेगा। लैंडर विक्रम का नाम भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान कार्यक्रम के जनक डॉक्टर विक्रम ए साराभाई के नाम पर रखा गया है। दूसरी ओर 27 किलोग्राम प्रज्ञान का मतलब संस्कृत में बुद्धिमत्ता है। ISRO Chandrayaan-2 को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतारेगा। 4 टन तक का पेलोड ले जाने की अपनी क्षमता के कारण बाहुबली कहे जा रहे GSLV Mark 3 rocket ने GSAT-29 और GSAT-19 उपग्रहों का सफल प्रक्षेपण किया है। अंतरिक्ष एजेंसी ने इसी रॉकेट का इस्तेमाल करते हुए क्रू मॉड्यूल वायुमंडलीय पुनः प्रवेश परीक्षण केयर को सफलतापूर्वक अंजाम दिया था। ISRO के प्रमुख के सिवन के मुताबिक अंतरिक्ष एजेंसी दिसंबर 2021 के लिए निर्धारित अपने मानव अंतरिक्ष उड़ान कार्यक्रम गगनयान के लिए भी GSLV Mark 3 rocket का प्रयोग करेगी।
धरती और चंद्रमा के बीच की दूरी लगभग 3,84,000 किलोमीटर है। लॉन्चिंग के बाद चंद्रमा के लिए लंबी यात्रा शुरू होगी। Chandrayaan-2 में लैंडर विक्रम और रोवर प्रज्ञान चंद्रमा तक जाएंगे। चांद की सतह पर उतरने के लिए 4 दिन पहले रोवर विक्रम उतरने वाली जगह का मुआयना करना शुरू करेगा। लैंडर यान से डिबूस्ट होगा। विक्रम सतह के और नजदीक पहुंचेगा, उतरने वाली जगह को स्कैन करना शुरू करेगा और फिर 6 से 8 सितंबर के बीच शुरू होगी लैंडिंग की प्रक्रिया। लैंडिंग के बाद लैंडर विक्रम का दरवाजा खुलेगा और वह रोवर प्रज्ञान को रिलीज करेगा। रोवर के निकलने में करीब 4 घंटे का समय लगेगा। फिर यह वैज्ञानिक परीक्षणों के लिए चांद की सतह पर निकल जाएगा। इसके 15 मिनट के अंदर ही ISRO को लैंडिंग की तस्वीरें मिलनी शुरू हो जाएंगी।